Hello dear students, welcome to the class third. ये आपकी E.V.S की बुक जिसका नेम है ग्रीन पाथवे और इसके टू चैप्टर्स हम कंप्लीट कर चुके हैं। आज है हमारा न्यू चैप्टर जिसका नेम है our Body. इसकी रीडिंग आप कर चुके हैं लास्ट वीडियो में और इसके थ्री न्यू वर्ड्स दिए थे वो भी आपने कर लिए होंगे। चलिए तो इसको पढ़ते हैं। Our body is an amazing structure made up of many wonderful parts and systems. हमारी बॉडी एक अमेजिंग स्ट्रक्चर होता है जो वंडरफुल पार्ट्स से और सिस्टम से बना होता है। Our body consist of a head. हमारी बॉडी में क्या क्या होता है बेटा? हेड यानी सिर, neck, trunk, two arms and two legs. They are external parts of our body, यानी वो हमारी बॉडी के एक्सटर्नल पार्ट्स होते हैं, यानी कि जो बाहर से हमें दिखाई देते हैं वो होते हैं external parts. There are many parts of our body that we can not see like the brain. हमारी बॉडी में ऐसे बहुत सारे पार्ट्स होते हैं जिनको हम देख नहीं सकते, जिसमें है ब्रेन, सॉरी, जिसमें है brain, heart, lungs, stomach etcetera. इनके पिक्चर्स नीचे है, देखिए आप। ये ब्रेन है, ये लंग्स हैं, ये हार्ट है और ये स्टोमक है। They are internal parts of our body. मैंने आपको न्यू वर्ड्स में बताया था, external, E X T E R N A L, external यानी बाहरी, I N T E R N A L, internal यानी आंतरिक। जो अंदर होते हैं दिखाई नहीं देते वो इंटरनल होते हैं, जो बाहर होते हैं हमको दिखाई देते हैं वो एक्सटर्नल होते हैं। ओके, इनकी स्पेलिंग आप लर्न कर लीजिएगा। टाइम टू डू, यहाँ पे देखिए, look at the pictures of some internal parts of the body, write their names in the given space. ये आपके इंटरनल बॉडी पार्ट्स हैं, ऑन, uh, टोटल फोर हैं और इनके आपको नाम लिखने हैं जो आपको दिखाई भी नहीं देते पर आपकी बॉडी में होते हैं। तो ये फर्स्ट देखिए, ये है ब्रेन, आपको दिख रहा है अच्छे से। ब्रेन होता है हमारे हेड में, B R A I N, brain यानी दिमाग, जो सोचने का काम करता है। ओके, नेक्स्ट है lungs, L U N G S, lungs, lungs यानी फेफड़े, जो कितने होते हैं? Two, right lung and left lung. Number three, ये है हमारा heart, H E A R T, heart, heart यानी होता है हमारा दिल, जो धक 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 धड़कता है ना वो। तो ये हार्ट होता है, ये हमारी, हमारे ब्लड को पूरी बॉडी में पंप करता है। नेक्स्ट है हमारा स्टोमक यानी पेट। हमारा पेट हम बहुत बड़ा दिखाते हैं, जब भी कोई पूछता है बोलते हैं ये रहा मेरा पेट, पर वो पूरा पेट नहीं होता, उसमें इंटेस्टाइन वगैरह बहुत कुछ होता है, जो आप आगे पढ़ेंगे अगले सब्जेक्ट में, अगली क्लास में। तो ये स्टमक इतना छोटा सा होता है, S T O M A C H, stomach यानी पेट। ओके, नेक्स्ट है how the body parts work. Body के पार्ट्स वर्क कैसे करते हैं।
Each part of our body performs different functions. ये देखिए आप डिफरेंट की स्पेलिंग देखिए, D I double F E R E N T, different यानी अलग अलग, फंक्शंस यानी काम। हमारी बॉडी के सारे पार्ट्स अपना अपना अलग अलग काम करते हैं। These functions can be talking, इसमें से क्या क्या हो सकते हैं? टॉकिंग यानी बात करना, सीइंग यानी देखना, स्मेलिंग यानी गंध लेना, वॉकिंग यानी चलना, रनिंग यानी भागना, फाइटिंग यानी लड़ना, क्राइंग यानी चिल्लाना, एक्सरसाइजिंग यानी एक्सरसाइज करना, एंड मच मोर यानी और भी बहुत कुछ। The functions of our body are unlimited depending on how we train our body. हमारी जो बॉडी होती है बेटा, इसके जो फंक्शंस होते हैं ये बहुत सारे होते हैं, अनलिमिटेड होते हैं, जिनको हम काउंट भी नहीं कर सकते। We can't count our body's functions. पता है क्यों? क्योंकि हम हमारी बॉडी को जैसे ट्रेन करेंगे वो वैसा वर्क करेगी। अगर हम हमारी बॉडी को डांस करवाएँगे तो वो डांस सीखेगी, अगर हम उसे सिंगिंग करवाएँगे तो सिंगिंग करेगी, अगर उसे प्ले कराएँगे तो प्लेइंग करेगी। आप उसको क्रिकेट सिखाओ, टेनिस सिखाओ, बैडमिंटन सिखाओ, वॉलीबॉल सिखाओ, जो भी सिखाओगे वो सीख जाएगी। मतलब आपकी बॉडी में अनलिमिटेड फंक्शंस है, अलग-अलग काम करने की पावर है। अगर आप उसको सिखाओगे तो वो ज़रूर करेगी। There are many things that we can do with our hands and fingers. ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप अपने हैंड से और फिंगर की हेल्प से कर सकते हो। यहाँ आपको पिक्चर में भी दिख रहा है, एक तो ईटिंग कर रहा है, एक राइटिंग कर रहा है। फर्स्ट है we can write with our hands. हम write, W R I T E, write, write यानी लिखना। हम अपने हैंड की हेल्प से क्या कर सकते हैं? लिख सकते हैं। Number two, we can throw the ball with our hands. T H R O W, throw, throw यानी फेंकना। हम हमारे हैंड की हेल्प से बॉल को फेंक भी सकते हैं। Number three, we can eat food with our hands. E A T eat यानी खाना। हम हमारी ईट, सॉरी, हम हमारे हैंड से खाना भी खा सकते हैं। खा सकते हैं क्या? खाते हैं, है ना, हाथ से ही तो खाते हैं। Number four, we can click the computer mouse with our hands. हम हमारे हैंड्स की हेल्प से और उसकी जो फिंगर्स होती हैं उनकी हेल्प से जो कंप्यूटर का माउस होता है उस पर क्लिक भी करते हैं। चलिए तो आज के लिए बस इतना ही। ये था हमारा थर्ड चैप्टर का फर्स्ट पेज, जिसको हमने अच्छे से पढ़ लिया है और इसका आगे वाला हम अगले वीडियो में देखेंगे। और आज का आपका होमवर्क देख लीजिए। ये आपको जो फोर पिक्चर्स दिख रही हैं, ये इंटरनल बॉडी पार्ट्स जो आपको दिखाई नहीं देते पर होते हैं बॉडी में, इनमें से, इन फोर में से एनी टू यानी कोई भी दो आपको पिक्चर अपनी नोटबुक में बनानी है। जो आपने लास्ट वीडियो में न्यू वर्ड्स देखे थे, थ्री थे, उसके जस्ट नीचे अगर जगह बची है तो, अगर जगह नहीं है तो न्यू पेज पे आपको ये करना है काम। और एक बात ध्यान से सुनिए, आपको ये पिक्चर्स खुद बनानी है, चाहे टेढ़ी मेढ़ी बने, टूटी फूटी बने, कैसी भी बने, पर खुद बनाने की कोशिश कीजिएगा। अगर हेल्प चाहिए तो घर के बड़ों की ले सकते हो, पर उनसे करवाओगे नहीं, करोगे खुद। और ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना है और ज़्यादा छोटा भी नहीं बनाना है कि दिखे ही ना। ओके, अच्छे से बनाना। अगर आपका ये अच्छा होगा ड्राइंग तो जब भी स्कूल खुलेगी तो आपकी नोटबुक में आपको वेरी गुड मिलेगा। तो आज के लिए बस इतना ही, अगले वीडियो में आगे देखेंगे। Thank you.